एक तरफ नेपाल में भारत और अमेरिका को मिली बहुत बड़ी जी तो वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर एस जैसंकर ने ऐसा क्या कर दिया कि अब इसराइल बेहद खुस हो रहा है जानेंगे क्या है मामला इसके अलावे बहुत कुछ आये जानते हैं इन कवरों को विस्तार से दरसल इस वक्त नेपाल में बहुत बड़ा संकट्स खड़ा हो गया है और नेपाल अगर नहीं समला तो स्रिलंका जैसे हालात होने बिलकुल तय दिख रहे हैं कारण यह है कि बड़े तेजी से नेपाल का विदेशी मुद्रा भंडार खाली होता जा रहा है और खाली होने क रफ्तार बहुत जादा तेज है अब अचानक से ऐसा क्यों होने लगा है नेपाल ऐसा क्या कर रहा है किसी के साथ जंग तो लड़ नहीं रहा है जो उसके खर्चे बड़ रहे हो फिर नेपाल का विदेशी मुद्रा भंडार खाली क्यों हो रहा है दर्सल मार्च 2022 में तब गंटी बजी नेपाल की जब उसने देखा कि उसका विदेसी मुद्रावंडार 975 करोड डॉलर रह गया है जब जुलाई 2021 में ये था 1175 करोड डॉलर करीब 7 महिनों में नेपाल की विदेसी मुद्रावंडार में करीब 200 करोड डॉलर की कमी आई और नेपाली रूपए में ये मुद्राभंडार का बहुत बड़ा योगदान होता है लेकिन आप देखेंगे कि यही माना जाता है कि किसी भी देश के पास कम से कम सात महिने का बजट होना चाहिए विदेसी मुद्राबंडार इतना जरूर होना चाहिए कि साथ महिने की खरीद वो आराम से कर सके विदेसी मुद्राबंडार का इस्तेमाल जादा तर देश करते हैं किसी चीज की खरीद के लिए हतियारों की हो आनाज की हो या चीजों की हो जैसे ही नेप नेपाल ने कार, महंगे बाइक, सराब, तंबाकू, परतिचिंच से बड़े टेलिविजन सब पे बैन लगा दिया कि ये अब नहीं खरीदे जाएंगे। नहीं हाल करें, जो हाल सिरलंका का हो गया है, अभी सिरलंका का जिस तरीके से ओइस्थिरता हो गई है, अगर चीन चाहे तो कबजे को बढ़ाता चला जाएगा हम्मंटवटा पोट से, ऐसे में ही वो नेपाल के साथ भी करने की कोशिस कर रहा था, सिरलंका की बड़ी मदद भ और उसका आसर भी देखने को मिल रहा है, नेपाल पहले खरीदता था, उससे कहीं ज्यादा इस बैन से पहले खरीदने लगा था, आपको बता दें, नेपाल का जितना अंतराष्टिय बैपार चलता है न, उसमें 90 परतिसत तो वो खरीदता ही है, बेचता है मात्र 10 परतिसत और खरीद और ज्यादा बढ़ने का मतलब है, नेपाल की हालत क्या होगी आप समझ लीजिए, पिछली जो सरकार थी नेपाल की, वो नेपाल को पूरी तरीके से चीन के हाथ का खिलोना बनाना चाहती, लेकिन अब आखिरकार नेपाल ने एक बड़ा वैसला लिया और ये व माइनल कर लिया है, और ये समझोता है 65.9 करोर डॉलर के अमेरिकी सहायता, इसकी पूष्टी खुद काटमांडू पोस्ट ने कर दी है, समझोते के अनुसार अब इसे दे रहा है अमेरिका प्रजेक्ट के लिए, लेकिन चाहे कुछ भी हो, रोजगार मिल रहा है और बाहर क पैसा नेपाल में घुस रहा है, इस प्रजेक्ट को रोकने के लिए चीन ने एड़ी चोटी का दम लगा लिया, लेकिन आखिरकार अमेरिका जीती गया, और कहीं न कहीं बारत की इसमें भूमी का जरूर रही होगी विदेश नीती के रूप से, कि यहां अमेरिका की एंट् जाही जमाना सुरू कर दिया है, कम से कम ऐसा तो नहीं होगा, खेर जहां नेपाल में भारत और अमेरिका को बहुत बड़ी जीत मिली है, तो वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर एस जैसंकर ने अब इसराइल में तहलका मचा दिया है, वैसे आपको बता दें, इसराइल और भा पोचा नहीं था कि इस तरीके का यात्रा भारत कर लेगा, इसराइल और फलस्तीन में थी तगड़ी वाली दुस्मनी, फलस्तीन को था अरब देसों का सपोर्ट, मतलब एक तरफ मुस्लिम समुदाय के देस थे, तो वहीं दूसरी तरफ इसराइल था, प्यम मोदी के पहले क कि दोस्ती, 2017 के बाद जिस रफ्तार से आगे बढ़ती हुई दिखी न, उस तरीके की पहले कभी नहीं दिखी थी, ऐसे इसराइल के साथ भारत के गुपचुप रिष्टे थे, लेकिन बिल्कुल इतने खुले तोर पर नहीं थे, कि अब तो खुलम खुला दोनों ही देस सा सामने आ जाते हैं, और माना जाता है कि इसराइल में पिये मोदी की लोग प्रियता बहुत जादा है, नेतन याहू के साथ दोस्ती हो, या नेफ्ताली बैनेट के साथ रिष्टे हो, हर जगा देखने को मिला है कि इस तरीके से भारत के सपोर्ट में आता है, अभी भी जब स्थितियां बहुत पर टेंशन वाली हैं, तो इसराइल नए नए हतियार को ओफर करता है भारत, पर अब हाल ही में अपना 74 आजादी का दिवस इंडिपेंडेंडेंट डे मना रहा था इसराइल, और इसके लिए भारती मेसी ने एक आयोजन किया था, लेकिन इस आयोजन मे अचानक से पहुच गए डॉक्टर एस जैसंकर, और बड़ी बात यह थी कि डॉक्टर एस जैसंकर तुरंत यूरोप की यात्रा से आये थे, और यात्रा के बाद यहाँ पहुचे थे, जिसकी वजह से इसराइल के जो एमबेजडर हैं, वो बेहत, वैसे आपको बता दें, इसराइल डे के ओकेजन पर पी एम मोदी ने भी समझी अपना सुबकामना दिया था, और तीस साल के आपसी रिष्टे को लेकर भी बात कही थी, बता दें, इसराइल और भारत के बीच आप रिष्टों के तीस साल होने लगे हैं, पर डॉक्टर एस जैसंकर ने जो बात कही वो बेहद महतून, डॉक्टर एस जैसंकर ने कहा कि 2017 में जब पी एम मोदी ने इसराइल की यात्रा की तो वो मेरे लिए एक ऐसा मोमेंट था, एक ऐसा चंद था, जब मुझे एक अलग सी फिलिंग हो रही थी, बहुत खुसी वाली फिलिंग हो रही थी, इनोंनों एक इसराइल के अमबेजडर हैं भारत में नौर गिलोन, उन्होंने बात को लेकर जहां मीडिया को बताया कि भारत उनके लिए क्या महत्तो रखता है, उन्होंने कहा कि तुरंद आये हुए थे युरोप से डॉक्टर एस जैसंकर, लेकिन वो हमसे मिलने आये, उन्होंने इस सम हमारों में अपने आपको उपस्थित करवाया, यह हमारी दोस्ती को दिखला रहा है, और हम चाह रहे हैं कि हम दोनों देशों की दोस्ती और भी जादा आगे बढ़े, यहां एक तरफ इसराइल अपना चोवतरवा एनवर्सरी मना रहा है, तो वहीं 30 सालों की भारत के साथ दोस्ती की अइनवर्सरी भी मना रहा है, वैसे उन्होंने साफ किया कि जल्दी नफ्ताली बैनेट भी भारत आएंगे, वैसे आपको क्या लगता है, पाल में अमेरिका की यह एंट्री बेहत जरूरी थी, कमेंट कर अपनी राय जरू बतायें, जल मिलते हंगले वीडियो मे कि ए आम लेदा अशे रगले। गसमें-पारत आवे प्राड़े में उन्होंने साफ कि यह दो जल्ड़ते हैं लेदा कि जल्ड़त कर वीड़ते हैं, प्सक्र दुधशक